भारत के प्रमुख वैज्ञानिक एवं उनकी उपलब्धियों की श्रृंखला में मैं Santosh Kumar Mishra आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। इस समय हम लोग बात कर रहे हैं भारत के प्रमुख वैज्ञानिक एवं उनकी उपलब्धियों के बारे में। आज बात करेंगे भारत के प्रमुख महान वैज्ञानिक C N R Rao, Anil Kakodkar, Jayant Vishnu Narlikar, Venkataraman Radhakrishnan एवं K KASTURI RANGAN जी के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं C N R RAO जी के बारे में। चिंतामणि नागेश रामचंद्र राव, इनका जन्म 30 जून 1934 को हुआ। प्रसिद्ध रसायन वैज्ञानिक हैं ये। इन्होंने सॉलिड स्टेट और मटेरियल केमिस्ट्री के क्षेत्र में काम किया। सॉलिड स्टेट और मटेरियल केमिस्ट्री के क्षेत्र में इन्होंने काम किया एवं इसी क्षेत्र से संबंधित 45 से अधिक पुस्तकें इन्होंने लिखी एवं 1500 से ज्यादा शोध पत्र इन्होंने लिखे। बहुत ही महान वैज्ञानिक, इतने महान कि 60 से ज्यादा यूनिवर्सिटी ने इन्हें मानद डॉक्टरेट की उपाधि से सम्मानित किया है। देश विदेश में इनको अनेक सम्मान पुरस्कार प्राप्त हुए हैं, जिनका पूर्ण विवरण दे पाना यहाँ पर संभव नहीं है। कुछ हैं 2004 में भारत विज्ञान पुरस्कार, 1974 में पद्मश्री, 1985 में पद्म विभूषण, 2013 में इन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया। भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया गया। सीवी रामन एवं एपीजे अब्दुल कलाम के बाद भारत रत्न से सम्मानित होने वाले तीसरे वैज्ञानिक, बहुत ही महान वैज्ञानिक। इनका क्षेत्र सॉलिड स्टेट और मटेरियल केमिस्ट्री से संबंधित है। अब बात करते हैं प्रसिद्ध परमाणु वैज्ञानिक ANIL KAKODKar जी के बारे में। जन्म 11 नवंबर 1943, प्रसिद्ध भारतीय परमाणु भौतिक विज्ञानी, भारत के परमाणु ऊर्जा विकास कार्यक्रम में इनका प्रमुख योगदान। 1996 से 2001 तक भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र के निदेशक थे। इन्हीं के कार्यकाल में सन उन्नीस सौ अंठानवे में भारत ने अपना परमाणु परीक्षण पोखरण परमाणु परीक्षण 2 किया था। 2000 से सन 2009 तक परमाणु ऊर्जा आयोग के अध्यक्ष रहे तथा भारत सरकार के परमाणु ऊर्जा विभाग के सचिव रहे। ध्रुव नाभिकीय रिएक्टर के निर्माण में इनका प्रमुख योगदान था। सन उन्नीस सौ अंठानवे में इन्हें पद्मश्री, 1999 में पद्म भूषण और 2009 में पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया। प्रसिद्ध ANIL KAKODKar जी, प्रसिद्ध परमाणु वैज्ञानिक, ध्रुव नाभिकीय रिएक्टर के निर्माण में प्रमुख योगदान, पोखरण परमाणु परीक्षण में भी इनकी सक्रिय भूमिका थी। 2000 से 2009 तक परमाणु ऊर्जा आयोग के अध्यक्ष रहे।
अब बात करते हैं VENKAT RAMAN RADHAKRISHNAN जी के बारे में। इन्हें वेंकी रामकृष्णन के नाम से जाना जाता है। जन्म उन्नीस सौ बावन, भारतीय मूल के प्रसिद्ध वैज्ञानिक जिन्हें 2009 में रसायन शास्त्र के नोबेल पुरस्कार से संयुक्त रूप से सम्मानित किया गया था। इन्होंने राइबोसोम की आणविक संरचना एवं कार्य प्रणाली के संबंध में अध्ययन किया एवं थ्री डी तकनीक के माध्यम से समझाया कि किस तरह राइबोसोम अलग-अलग रसायनों के साथ प्रतिक्रिया करते हैं। इन्हें 2010 में भारत सरकार ने पद्म विभूषण से सम्मानित किया। भारतीय मूल के वैज्ञानिक, इनका मुख्य कार्य था राइबोसोम की आणविक संरचना एवं कार्य प्रणाली के संबंध में, जिसके लिए इन्हें 2009 में रसायन शास्त्र का नोबेल पुरस्कार संयुक्त रूप से दिया गया। अब बात करते हैं प्रसिद्ध खगोल वैज्ञानिक जयंत विष्णु नार्लिकर जी के बारे में। जन्म 19 जुलाई 1938, प्रसिद्ध खगोल भौतिकी वैज्ञानिक हैं। ब्रह्मांड के स्थिर अवस्था सिद्धांत की ये विशेषज्ञ हैं। ब्रह्मांड की उत्पत्ति के स्थायी अवस्था सिद्धांत के जनक फ्रेड हॉयल के साथ मिलकर इन्होंने हॉयल नार्लिकर सिद्धांत का प्रतिपादन किया। भारत के बहुत ही महान खगोल वैज्ञानिक, विज्ञान को लोकप्रिय बनाने में, लोगों तक पहुंचाने में इनका महत्वपूर्ण योगदान है। अनेक पुरस्कार से इन्हें इन्हें सम्मानित किया गया, जिनमें है 1965 में पद्म भूषण, उन्नीस सौ उन्यासी में शांति स्वरूप पुरस्कार, शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार, उन्नीस सौ छियानवे में कलिंग पुरस्कार, 2004 में पद्म विभूषण और 2014 में इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है। जयंत विष्णु नार्लिकर प्रसिद्ध खगोल वैज्ञानिक हैं। अब बात करते हैं K KASTURI RANGAN जी के बारे में। प्रसिद्ध महान भारतीय अंतरिक्ष वैज्ञानिक, इनका नाम हम सब जानते हैं। K KASTURI RANGAN, जन्म 24 अक्टूबर 1940, प्रसिद्ध अंतरिक्ष वैज्ञानिक। इन्होंने उच्च ऊर्जा एक्स किरण, खगोलीय गामा किरण एवं प्रकाशिक खगोल विज्ञान के क्षेत्र में अनुसंधान कार्य किया। उन्नीस सौ चौरानवे से 2003 तक इसरो के अध्यक्ष रहे। इनके नेतृत्व में प्रक्षेपण यान पीएसएलवी और जीएसएलवी का सफल प्रक्षेपण हुआ। पीएसएलवी और जीएसएलवी जो प्रक्षेपण यान हैं, उनका सफल प्रेक्षण इन्हीं के कार्यकाल में, इन्हीं के मार्गदर्शन में हुआ।
ये भारत के प्रथम दो प्रायोगिक भूप्रेक्षण उपग्रह भास्कर एक एवं भास्कर दो के परियोजना निदेशक थे, प्रोजेक्ट डायरेक्टर थे भारत के प्रथम दो प्रायोगिक भूप्रेक्षण उपग्रह भास्कर वन और टू के। इन्हें अनेक पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, जिनमें प्रमुख हैं शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार, डॉक्टर एम एन साहा जन्म शताब्दी मेडल सम्मान, पद्मश्री, पद्म भूषण एवं पद्म विभूषण से भारत सरकार ने इन्हें अलंकृत किया है। भारत के महान वैज्ञानिक जिन्होंने अंतरिक्ष के क्षेत्र में भारत का नाम रोशन किया एवं भारत को आत्मनिर्भर बनाया। बहुत बहुत धन्यवाद। उम्मीद करता हूं कि आप इन महान वैज्ञानिकों के जीवन से संबंधित, राष्ट्र निर्माण में इनके योगदान से संबंधित कार्यों से परिचित हो रहे होंगे। आगे भी आपसे सहयोग की उम्मीद करता हूं। धन्यवाद।